जमु कुश्मे के उधुमपूर जिले में बंदरों के आतंग से हर कोई परिशान है। जिले में बंदरों को भगाने के लिए कई पॉर्मिली लगाए लेकिन कोई काम नहीं आया। बंदरों वर लंगूरों की दुश्मनी का फायदा उठाते हुए वनेचे विभाग किसी तरह लोगों को रहत प्रदान करना चाहता है क्यूंकि बंदरों का आतंग इस कदर बढ़ चुका है कि शेत्र के किसानों ने खेती करना छोड़ दिया है। क्यूंकि बंदर उनकी फसलें पर बात कर देते हैं। वनेचे विभाग के उधंपुर रिंज के आफिसर राकेश शर्मा के अनुसार बंदरों का आतंग ताफी बढ़ गया था। इसलिए बंदरों को भगाने के लिए ये फॉर्मिला अपनाया गया है। राकेश शर्मा ने आम लोगों से भी अपील की कि वे बंदरों को खाना ना दे। इससे उनकी आदिते भी करती हैं और वे जंगलों को छोड़ रिहाइशी इलाकों की और बढ़ते हैं। क्योंकि यहां उन्हें असानी से खाना मिल जाता है। जब उन्हें खाना नहीं मिलेगा तो वे जंगलों की और चाहेंगे। क्योंकि यहां मैं राके शर्मा रेंज ओफिसर वाइलाइफ रेंज दूपर डिपार्टमेंट आफ वाले प्रटेक्शन ने अभी रिसेंटली जो एक इनोवेटिव एक्सपेरिमेंटल ट्राइल के बेसिस पे हमें इंस्ट्रक्शन दी हैं कि जो बबून के कट आउट्स हैं क्योंकि यह एक मानेता है कि बबून के साथ इसकी एक्जिस्टेंस में दिक्कत आती है और मंकी इस से थोड़ा रिपल रहता है तो बबून के कट आउट्स हमारे हाई रफ्स के इंस्ट्रक्शन के अकार्डिंगली हमने जो मंकी मिनेस जहां जहां एरिया से आ रहे हैं हम बहां पे इंस्टाल कर रहे हैं हमने नेर बाउट 35-40 कट आउट्स चनैनी और जगानू और अधंपूर के कुछ वार्ट्स में इंस्टाल किये हैं और इसका जो इंपक्ट है वह जैसा हमने अपने फिल्ट फिल्ट स्टाफ और तो लोकल पी आराइस की फीड़ वैक से लिया है तो काफी पॉस्टिव हैं लेकिन यह इनिश्चल अभी इसको हम इंफैंसी में कह सकते हैं इसका फर्दर इंपक्ट है वह मिसको वाच करेंगे और इसके अपर्दर अपर आप्राइज हार रफ्स को करेंगे और इसका फरदर इंस्रक्शन को फाल्व करेंगे